Hello friends, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ntpc level 6 का रिजल्ट जो है आ चुका है और जिन कैंडिडेट का 1 मार्क्स से या फिर 0.5 या फिर 0.2 मार्क्स से फाइनल डीवी के लिए जो कट ऑफ गई है उसमें सिलेक्शन नहीं हो पाया है, तो वो सारे कैंडिडेट ये सोच रहे हैं कि सेकंड डीवी लिस्ट आएगी या नहीं आएगी। तो इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि आपकी सेकंड डीवी लिस्ट आएगी या नहीं आएगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि रेलवे ने लेवल 6 का जो कट ऑफ है डीवी के लिए वो अनाउंस कर दिया है और अब बहुत से कैंडिडेट जो है उसके अंदर फेल हुए हैं, काफ़ी कम मार्जिन से फेल हुए हैं। तो वो ये सोच रहे हैं कि डीवी लिस्ट जो है सेकंड आएगी या नहीं आएगी। तो मैं उनको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जब रेलवे एक पोस्ट पर 2 कैंडिडेट यानी कि 1:2 में कैंडिडेट लेती थी, उस समय भी डीवी लिस्ट जो है सेकंड थर्ड फोर्थ आई है। यानी कि अगर हम पिछली बार की बात करते हैं 2017 और 18 की वैकेंसियों की बात करते हैं, जो ग्रुप डी वगैरह और एएलपी की ली गई है, आरआरबी जेई की भी ली गई है जो वैकेंसी, उनके जो है अभी तक वैकेंसी कंप्लीट नहीं हुई है और डीवी लिस्ट आपकी दोबारा आई है। तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि ntpc level 6 के लिए भी जो है DV list, second DV list के चांसेस पूरे पूरे हैं। मैं आपको एक एग्जांपल से बता देता हूं कि किस तरीके से आपकी जो डीवी लिस्ट है वो आ सकती है। एग्जांपल आप ये समझिए कि अगर 100 कैंडिडेट है और वैकेंसी भी आपकी 100 है, तो 100 कैंडिडेट और 100 वैकेंसी पर वो फुलफिल कर जाएंगे, लेकिन कोई एक भी कैंडिडेट अगर उस पर फुलफिल नहीं कर पाया, क्राइटेरिया को कंप्लीट नहीं कर पाया उस पोस्ट की, तो जाहिर सी बात है उसके लिए एक कैंडिडेट और चाहिएगा। तो ऐसे ही करके जब बल्क में यानी कि 5000, 3000, 4000 में वैकेंसी निकलती हैं और कैंडिडेट जो है क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर पाते, तो सेकंड डीवी लिस्ट के, यहाँ तक कि थर्ड डीवी लिस्ट के भी चांसेस पूरे पूरे बन जाते हैं। और ये सब आपने एएलपी की वैकेंसी जो हुई है, जेई की वैकेंसी जो हुई है, उन सब में देखा होगा। और आरआरबी के नोटिफिकेशन में ये भी लिखा हुआ है कि अगर कैंडिडेट कंप्लीट नहीं हो पाते हैं तो मेरिट को डाउन करके हम कैंडिडेट को और भी ले सकते हैं। लेकिन पिछली बार जो इन्होंने किया था 2017 में जेई के लिए, तो उसमें इन्होंने वेटिंग लिस्ट रखी थी, लेकिन अब लेटेस्ट जो इनका पैटर्न है वो वेटिंग लिस्ट को इन्होंने ख़त्म कर दिया है और वेटिंग लिस्ट की जगह ये अपनी मेरिट को डाउन करके कैंडिडेट को लेते हैं।
बात अगर आप सिंपल सी समझे तो बात एक ही है कि अगर कैंडिडेट कम पढ़ते हैं तो कैंडिडेट को और बुलाया जाता है। तो जिन भी कैंडिडेट का 0.2 मार्क्स, 0.1 मार्क्स, 0.5 मार्क्स से कट ऑफ रह गया है वो अभी आशा ना छोड़ें, अपने डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखिए, क्योंकि जाहिर सी बात है कि 20 से 30 दिन तक जो है डीवी लिस्ट आने के कोई भी चांस नहीं है, लेकिन उसके बाद आपकी सेकंड डीवी लिस्ट जो है वो पब्लिश की जा सकती है, क्योंकि इस बार जो रेलवे ने 1:1 में कैंडिडेट को बुलाया है तो जाहिर सी बात है कि सेकंड डीवी लिस्ट तो आएगी ही आएगी। वहीं अगर बात करते हैं पिछली बार की वैकेंसी के लिए, तो पिछली बार जो वैकेंसी ली जाती थी वो 1:2 में ली जाती थी, 1:2 में। उसके बाद भी second DV list, third DV list, यानी कि फोर्थ डीवी लिस्ट भी, और ग्रुप डी के डीवी लिस्ट की तो कोई चर्चा ना की जाए तो ही अच्छा होगा, क्योंकि ग्रुप डी के अंदर तो 7 7 8 8 डीवी लिस्ट भी आई है। अब बहुत से कैंडिडेट ये कहेंगे कि ये ग्रुप डी की नौकरी नहीं है, ntpc की नौकरी है। तो जो आरआरबी जेई की नौकरी थी वो कहीं ना कहीं ntpc से भी ऊपर थी, लेकिन आरआरबी जेई के अंदर भी अब तक जो है पैनल खाली है और अब तक डीवी लिस्ट को डाउन करके पैनल को भर रही है रेलवे। तो आप ये सब ना बिल्कुल भी ना सोचिएगा कि डीवी लिस्ट नहीं आ सकती। डीवी लिस्ट सेकंड तो ज़रूर से ज़रूर आएगी, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट ऐसे होते हैं जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं होते हैं, डॉक्यूमेंट वैलिड नहीं होते हैं, तो वो कैंडिडेट जो है डीवी के अंदर छट जाएंगे। बहुत से कैंडिडेट ऐसे होंगे जो मेडिकल क्राइटेरिया जो है पोस्ट के प्रेफरेंस के हिसाब से पोस्ट के मुताबिक अपना मेडिकल क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर पाएंगे, तो वो भी जो कैंडिडेट हैं वो भी निकल जाएंगे। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो सेकंड और थर्ड डीवी लिस्ट आने के आपके बहुत चांसेस बनते हैं किसी भी वैकेंसी में। अगर डीवी लिस्ट डिक्रीज की जाती है तो जाहिर सी बात है कि 0.5 तक आपके जो कैंडिडेट रहे हैं तो उनको चांस मिल सकता है। अगर कोई ऐसा बोलता है तो वो भी गलत होगा, क्योंकि इस बार नॉर्मलाइजेशन नहीं है। तो मान लीजिए, मैं आपको एक एग्जांपल से फिर से समझाता हूँ। अगर मान लीजिए 100 कैंडिडेट 100 पोस्ट पर चयनित किए गए हैं और उसके बाद जो लास्ट कैंडिडेट था उसके 120 में से आपके 72 नंबर थे, लेकिन जो उसके ऊपर कैंडिडेट है उसके नंबर हैं 80। तो जाहिर सी बात है अगर उन्हें दो कैंडिडेट लेने होंगे तो अपनी कट ऑफ को 72 पर लेकर आएंगे, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन नहीं था तो बहुत से कैंडिडेटों के मार्क्स में बहुत ज़्यादा अंतर है। तो ये कह पाना बहुत मुश्किल है कि 0.5 घटेगी या 0.2 घटेगी। ये सब आरआरबी को ही पता है कि कितनी कट ऑफ घटेगी और कितनी कट ऑफ बढ़ेगी। तो इसलिए कट ऑफ कितनी डिक्रीज होगी इस पर हम चर्चा नहीं करेंगे, हम चर्चा करेंगे कि सेकंड डीवी लिस्ट जो है आएगी या नहीं आएगी, तो वो सब मैंने आपको बता दिया है। अगर बात करते हैं ntpc बाकी के लेवल का रिजल्ट जो है कब तक आ सकता है, तो इस मंथ के अंदर, सितंबर के मंथ के अंदर आपका जो है ntpc के सभी लेवल का जो रिजल्ट आ जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।